नमस्कार विद्यार्थियों, नमस्कार विद्यार्थियों, आप सभी का आपके अपने online platform Rpsc with Naveen saini में स्वागत है। हम पढ़ रहे थे हिंदी और हिंदी के अंतर्गत अपन समास है वो टॉपिक आज अपन लेंगे, अ, समास की शुरुआत करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं, समास को लेकर अपन डिस्कशन करते हैं। टॉपिक रहेगा आज का अपना समास, ठीक है। अ, कलर चेंज कर लेता हूँ मैं थोड़े से, ओके डन। समास, आ, तो समास जो टॉपिक है, ये समास का प्रयोग कहाँ होता है, क्यों, अ, क्यों नहीं होता है वगैरह वगैरह, इसके बारे में मैं बता दूँ। समास में क्या किया जाता है कि जैसे कोई चीज़ है उसको ज़्यादा शब्दों में लिखी हुई है, उसको कम शब्दों में लिखने के लिए, अ, इसका समास का प्रयोग किया जाता है। आप बोलोगे कि सर कैसे, जैसे मैं बोलूँ दिन और रात, दिन और रात, तो इसको मैं सीधा ही लिख दूँ दिन रात, ठीक है। तो आप बोलोगे सर ये तो कम छोटा हुआ, ज़्यादा छोटा करो। तो जैसे मैं बोलूँ कमल के समान नयन, कमल के समान नयन मतलब कमल जैसी आंखें, तो मैं बोल दूं कमल नयन। ये भाई शॉर्ट हो गया ना, इसका मतलब भी वही है और इसका मतलब भी वही है। तो ये होता है समास। अब समास में क्या चीज़ होती है, क्या नहीं होती है, कैसे होती है वगैरह वगैरह, उसके बारे में बात करेंगे। अ, मैं आपको बहुत ही प्रैक्टिकल कंपटीशन के लिहाज से समास पढ़ाऊंगा, वैसे नहीं बताऊंगा जैसे कि छोटी क्लासों में वगैरह में बताया जाता है, फिर भी मैं मोटे मोटे तौर पर काफ़ी कुछ इसका कवर कर दूंगा, ठीक है ना। मतलब कंपटीशन में आपका गलत नहीं जाएगा। अब देखिए जैसे और समास को लेकर क्या क्या चीज़ें होती है। अ, जैसे एक समास है एक संधि है। आप बोलोगे कि डिफरेंस क्या है समास एंड संधि। समास में क्या किया जाता है, सेंटेंस दिया जाता है, तो उसमें क्या करते हैं, शब्दों को कम किया जाता है और क्या किया जाता है, शब्दों को कम करके छोटा संक्षिप्त रूप बनाया जाता है। जबकि जो संधि होती है, संधि में क्या होता है, वर्णों का मेल होता है। जैसे, आ, मैं बताता हूँ, एक कोई उदाहरण ले लो, जैसे कोई भी, जैसे, आ, अन्न धन अभाव, तो इसमें क्या होता है, अंतिम वर्ण और पहला जो शब्द होता है उसका अंतिम वर्ण और जो दूसरा शब्द होता है उसका प्रथम वर्ण, ये दोनों मिलकर के और कुछ क्या करते हैं, नया वर्ण की आपकी आवाज़ निकालते हैं। जैसे नया कोई स्वर होता है ना, उसकी ध्वनि प्रकट करते हैं। जैसे ए और ए मिलकर आ का यहाँ पर साउंड क्रिएट कर रहे हैं, अनाभाव। तो यहाँ पर वर्णों का मेल है, यहाँ पर शब्दों का मेल है। मोटे मोटी तौर पर आप ये चीज़ समझ लीजिए। तो ये संधि और समास का डिफरेंस है। अब अपन समास में कुछ चीज़ें और लेते हैं। जैसे मैं बोलूं कि मुखचंद्र, मुखचंद्र, तो इसको मैं ऐसे बोल सकता हूं चंद्रमा के समान मुख वाला या चंद्र रूपी मुख। जैसे ये ले लो आप कमल नयन, कमल नयन में क्या है आपका, कमल नयन में आ, कमल के समान नयन, कमल के समान नयन, ठीक है, एक और देखिए, जैसे मैं बोलता हूं पूजा घर, पूजा घर किसको बोलते हैं? पूजा घर, पूजा घर इसको अपन बोलेंगे पूजा के लिए घर। पूजा के लिए जो घर होता है पूजा करने के लिए, उसको अपन क्या बोलते हैं? पूजा घर बोलते हैं नॉर्मली। अब देखिए यहां पर ये वाला जो सिस्टम है इसको कहा जाता है समस्त पद। क्या कहते हैं? समस्त पद। और ये वाला जो भाग होता है इसको बोला जाता है समास विग्रह, समास विग्रह। अब इन दोनों के बीच में एक चीज और होती है, हमेशा ही ध्यान रखना आप, ये इधर समस्त पद और ये समास विग्रह। कभी आपको समस्त पद देकर समास विग्रह पूछेगा, कभी आपको समास विग्रह देकर के समस्त पद भी पूछ सकता है, और इसके अलावा ये भी पूछ सकता है कि इसमें कौन सा समास है। अब इन दो चीजों के बीच में एक चीज और आ जाती है, जैसे कि उदाहरण के तौर पर पूजा और घर। तो ये जो पूजा है ये आपका क्या रहेगा? पूर्व पद रहेगा। पूर्व पद मतलब जो पहले आने वाला पद, और ये जो घर है वो आपका क्या रहेगा? उत्तर पद। उत्तर पद मतलब कि जो बाद में आने वाला जो पद है वो क्या कहलाता है? ये उत्तर पद, ये आपका पूर्व पद है। समझ में आई बात? तो ये सी चीजें हैं। इसके बाद में नेक्स्ट, अब मैं आपको कुछ कुछ चीजें और बताता हूं। जैसे समास लेते हैं। अब समास के भेद कितने हैं? समास के भेद मतलब समास कितने तरीके का होता है। दो क्लासों में ले लेंगे अपने, कोई दिक्कत नहीं, अपन ठाट से पढ़ेंगे आराम से, दो क्लासों में समास को कंप्लीट कर देंगे। समास के भेद, समास के छह भेद होते हैं मुख्यतः। छह कौन कौन से हैं? जैसे नंबर एक पर ले लिया अव्ययी भाव समास, अव्ययी भाव समास। नंबर दो पर ले लिया जैसे द्विगु समास, द्विगु समास आ गया। इन सब के आगे समास समास लगाते रहना आप, द्विगु समास। नंबर तीन पर जैसे आ गया आपका बहुव्रीहि समास, बहुव्रीहि समास, ठीक है। इसके आगे जैसे आपका कर्मधारय समास, कर्मधारय समास। और इसके आगे आ गया आपका जैसे द्विगु बहुव्रीहि आ गया, द्वंद्व समास आ गया, द्वंद्व समास। और इसके आगे आ गया आपका तत्पुरुष समास, तत्पुरुष समास। तो ये कितने समास आ गए? ये आपका नंबर एक, ये नंबर दो, नंबर तीन, नंबर चार, नंबर पांच एंड नंबर छः। तो ये छह समास के भेद हैं। अब इनमें से अपन एक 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 करके लेंगे और उनको समझेंगे। जैसे अपन सबसे पहले ले लेते हैं द्विगु समास। द्विगु समास से शुरुआत करते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो द्विगु समास, द्विगु समास। अब देखो द्विगु समास में होता क्या है, मैं पहचानने की सीधी आपको शॉर्टकट तरीका बता देता हूं। द्वि का मतलब क्या होता है आपका दो, द्वि का मतलब क्या होता है दो। तो दो क्या है आपकी संख्या है। तो आपको जहां प्रथम पद संख्यात्मक लगे, मतलब प्रथम पद में आपको संख्या दे रखी हो, तो वो सब सारे किस में जाएंगे, द्विगु में जाएंगे। तो जैसे आप मुझे बोलोगे कि सर कैसे, जैसे मैंने बताया चौराहा, चौराहा किसको बोलते हैं? चौराहा क्या होता है कि जहां पर चार राहें आकर मिलती है। तो यहां पे ये जो प्रथम पद है, तो प्रथम पद क्या है? चौ, तो चौ से क्या है? चार। तो ये प्रथम पद इसका क्या है? संख्यात्मक है, संख्या को शो कर रहा है, तो ये आपका किसमें जाएगा? द्विगु में जाएगा। अब जैसे मैं ऐसे बोलूं चतुर्भुज, चतुर्भुज, चतुर्भुज मतलब चार भुजा, तो चार भुजा में ये चतुर है, ये चतुर क्या है? आपकी एक संख्या है, चार को शो करता है। अब कई कई लोग कंफ्यूज भी होते हैं, जैसे अभी बहुव्रीहि समास पढ़ाएंगे आपको। बहुव्रीहि समास क्या होता है? बहुव्रीहि समास में जैसे जो मूल अर्थ होता है वो नहीं होता है और अगली, अगले अर्थ पर जाता है, मतलब उसका कोई तीसरा अर्थ निकलता है। जैसे आप चार भुजा है तो चार भुजा से आप सीधा बोलोगे सर भगवान विष्णु, ठीक है। तो अब मैं आपको एक चीज बता दूं, यदि उसमें संख्यात्मक मान भी दे रखा हो तो भाई द्विगु में और बहुव्रीहि में फर्क क्या रहा? फर्क ये है कि यदि आप जैसे मान लो कि प्रथम पद संख्यात्मक है और कोई तीसरा अर्थ निकल रहा है तो वो किस में चला जाएगा? बहुव्रीहि में चला जाएगा। समझ में आई बात? और यदि तीसरा अर्थ नहीं निकल रहा है और संख्यात्मक है प्रथम पद तो फिर वो किस में चला जाएगा आपका? इसमें द्विगु। एक उदाहरण देके बताता हूं। जैसे मैंने आपको लिखाया त्रिपद, त्रिपद का मतलब होता है तीन पद, तो ये त्रि है वो आपका क्या है? संख्या, संख्यात्मक आ गया। ये प्रथम पद है वो क्या है? प्रथम पद मतलब पूर्व पद, पूर्व पद है वो संख्यात्मक है। तो अब त्रिपद, त्रिपद से कुछ नया निकल रहा है क्या, कि तीसरा अर्थ निकल रहा है, तो आप बोलोगे कि नहीं सर नहीं निकल रहा है, नहीं निकल रहा है तो इसको किस में डालो? इसको डालो द्विगु समास में। इसमें समास कौन सा होगा? द्विगु समास होगा। सीधी सीधी बात है। अब मान लो कि जैसे आप कोई दूसरा लेते हो उदाहरण के तौर पर, अब मैं जैसे बोलूं उदाहरण के तौर पर, जैसे कि मैंने बोला चतुर्भुज, चतुर्भुज, चतुर्भुज चार है भुजाएं, चार भुजाएं किसके? भगवान विष्णु के। तो ये किस में चला गया आपका? ये चला गया आपका बहुव्रीहि में। अब आप कहोगे कि सर मैंने एक जगह देखा ये बहुव्रीहि में नहीं था, ये आपके द्विगु में था। तो वो डिपेंड करता है ऑप्शन पर। जैसे चतुर्भुज के आपके चार ऑप्शन दे रखे हैं, A B C and D. अब चतुर्भुज में देखो एक है आपका बहुव्रीहि, बहुव्रीहि, और एक है आपका द्विगु, और एक है आपका अव्ययी भाव, ऑप्शन बता रहा हूं है ना, और एक आपका दे रखा है कर्मधारय। ये इतने दे रखे हैं। अब मान लो ये इतने दे रखे हैं चतुर्भुज के लिए, तब तो आपका हो जाएगा बहुव्रीहि, तब आपका क्या हो जाएगा? बहुव्रीहि। अब मान लो कि बहुव्रीहि यहां ऑप्शन में नहीं है, अब यहां पर लिखा हुआ आ गया तत्पुरुष। अब आपसे पूछे कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो फिर कौन सा सही होगा? द्विगु। तो कुछ कुछ खेल है वो किस पर डिपेंड करता है? आपके ऑप्शन पर भी करता है। समझ में आ रही है बात? चलिए नेक्स्ट, अब और अपन आगे देखते हैं, इसके कुछ और उदाहरण देखते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, पहले लेना चाहो तो एक काम करो, पहले यहां से लेना शुरू करो। ये समास संधि ये तो बता दिया, चलो आप यहां से लो, ये लिखो, ये चारों के ये जो भेद हैं वो सारे के सारे आपको क्या कर लेने हैं, नोट कर लेने हैं, फिर अपन और आगे बात करेंगे। चलो अब अपन कुछ लेते हैं और नेक्स्ट। अब जैसे द्विगु, द्विगु समास पढ़ रहे थे अपन, द्विगु समास के कुछ भेद लेते हैं। और द्विगु समास के भेद, द्विगु समास के भेद क्या, सॉरी द्विगु समास के एग्जाम्पल लेते हैं कुछ और। जैसे मैं बोलूं त्रिलोक, त्रिलोक ये आपका क्या है, समस्त पद है, ध्यान रखना ये समस्त पद है, विग्रह नहीं है। ये इधर समस्त पद और इधर आपका क्या है, समास विग्रह। तो समास विग्रह में क्या आएगा, त्रिलोक मतलब तीन लोकों का समूह, तीन लोकों का समूह। अब इसमें कोई नया अर्थ भी नहीं निकल रहा है और संख्यात्मक है, प्रथम पद, ये पूर्व पद क्या है, संख्यात्मक। और जैसे मैं बोलूं सप्त ऋषि, सप्त ऋषि किसको बोलोगे, सात ऋषियों का समूह, सात ऋषियों का समूह। अब कई बार ये संख्यात्मक जो है ना, यहां पर लिखा हुआ प्रथम पद, ये पीछे भी लगा हुआ आ सकता है। जैसे आप बोलो कैसे, तो मैं बता देता हूं, लेखक द्वय, लेखक द्वय, तो लेखक द्वय में इस द्वय का मतलब क्या है, इस द्वय का मतलब है दो, तो इसका क्या होगा, समास विग्रह क्या होगा, समास विग्रह होगा दो लेखकों का समूह, दो लेखकों का समूह, समूह। और जैसे उदाहरण के तौर पर त्रिभुज, त्रिभुज क्या है, त्रिभुज है तीन भुजाओं का समूह, तीन भुजाओं का समूह है, तीन भुजाओं का समूह है, हो गया। अब देखो और आता है जैसे सप्ताह है, सप्ताह क्या है, सप्ताह है आपके सात दिनों का समूह, सात दिनों का समूह है, सात दिनों का समूह। तो यहां पर यह आपका क्या है, द्विगु समास का उदाहरण है। इस द्विगु समास का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर अपन कुछ और लेते हैं। द्विगु समास का ले लो भैया, आप स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो, इसको नोट कर लो बढ़िया तरीके से। कर लिया।
अब आगे देखिए, अब अपन आगे लेते हैं कर्मधारय समास। कौन सा समास लेंगे? कर्मधारय समास। एक तो अपन ने समझ लिया, और उदाहरण है वो आप पढ़ते रहना आप मजे से, मेरा काम है एक बार आपको डायरेक्शन देना बस। कर्मधारय समास। अब इसको पहचाने का तरीका भी बताता हूँ। जैसे यहाँ पर है लिखा हुआ कर्म। कर्म क्या है? कर्म का मतलब है काम। आप जो काम करते हो, आप पढ़ते हो, आपकी ये विशेषता है कि आप पढ़ रहे हो, भाई आप विद्यार्थी हो। हम शिक्षक हैं, हम पढ़ाते हैं, तो ये हमारी विशेषता है, ठीक है। मतलब इंसान का काम ही उसकी क्या है, पहचान है। समझ आई बात? मतलब विशेषता बताना। तो आप ध्यान रखना, क्रम में आएगी विशेषता। उदाहरण के तौर पर क्रम में क्या आप बोलोगे कि सर कैसे विशेषता वगैरह क्या आएगी, कैसे आएगी, उदाहरण दो। तो जैसे मैं बोलूं मुख चंद्र, अब इसमें आपको थ्योरी वगैरह और भी लिखी हुई मिल सकती है। जैसे कि उदाहरण के तौर पर मैं बताऊं, इसमें कर्मधारय में विशेषण जो आपका पूर्व पद और उत्तर पद होता है। पूर्व पद मतलब जैसे ये मुख चंद्र, मुख चंद्र में ये मुख पहला है तो ये पूर्व पद है, पूर्व पद मतलब पहले वाला पद। और चंद्र, चंद्र क्या है, उत्तर पद है। इसके नीचे आप लिख सकते हो ये यहां पर क्या है, इधर पूर्व पद, ये तो मैंने पहले समझा दिया आपको। और ये आपका क्या है, आपका उत्तर पद है, ठीक है। और आगे देखिए, पूर्व पद उत्तर पद हो गया। अब देखो चंद्रमा के समान मुख, चंद्रमा के समान मुख। अब ये मैंने जो बात लिखी है ये आपका क्या है, ये आपका समास विग्रह है, ये आपका क्या है, समास विग्रह है, ठीक है। और ये इधर आपका क्या है, समस्त पद है, ये आपका समस्त पद है, समस्त पद। ये आपका पूर्व पद, ये आपका उत्तर पद। इसमें क्या होता है, जो पूर्व पद और जो उत्तर पद होता है इसमें विशेषण विशेष्य का संबंध होता है, विशेषण विशेष्य का संबंध होता है। इसके अलावा आपको बुक्स में लिखा हुआ मिलेगा, इनमें उपमान उपमेय का संबंध होता है, उपमान उपमेय। समझ में आई बात? मतलब विशेषण विशेष्य मतलब एक विशेषता बताता है, दूसरे की विशेषता बताता है। उपमान उपमेय में मतलब क्या होता है, एक चीज की उपमा किसी दूसरे को ऐसे दी जाती है। तो अब यहां पर यह शब्द कैसे कि मुख और चंद्र, यहां पर मुख की विशेषता मतलब मुख को किसकी उपमा दी गई है, चांद की क्या दी गई है, उपमा दी गई है। समझ में आई बात? तो ये चीज होगी। कुल मिलाकर ध्यान रखना कि विशेषता, विशेष गुण जहां पर दर्शाया हुआ हो वहां पर आपका क्या हो जाएगा, कर्मधारय समास हो जाएगा। अब आपके यहां पर फिर दिक्कत आएगी कि जैसे कि हम, आ, कई चीजें ऐसी है जिसमें विशेषता बताई जाती है और फिर उसमें तीसरा अर्थ भी निकल जाता है। समझ में आई बात? तो जैसे कहीं पर विशेषता बताए और विशेषता बताने पर तीसरा अर्थ निकल जाए तब तो हो जाएगा बहुव्रीहि समास, और विशेषता बताने पर यदि तीसरा अर्थ ना निकले तो वो क्या रह जाएगा, वो कर्मधारय का कर्मधारय ही रह जाएगा। जैसे कि अपन एक उदाहरण लेते हैं और आ, जैसे मैंने लिया एक श्वेत पत्र, श्वेत पत्र, श्वेत पत्र। अब इसमें ये पूर्व पद, ये उत्तर पद। अब इस पत्र की विशेषता बताई जा रही है कि वो श्वेत है, मतलब सफेद रंग का है पत्र, तो आप इसके बारे में लिख भी सकते हो ऐसे, ठीक है ना। और जैसे मैं और बता दूं, महात्मा, इसमें दो चीजें, महान और आत्मा, समझ में आई बात। तो इसका जैसे मैं विग्रह करूं, महान है जो आत्मा, यहां पर भी लिख दो श्वेत है जो पत्र, जो पत्र। अब इन दोनों में कोई तीसरा अर्थ नहीं निकल रहा है। आत्मा की विशेषता बताई जा रही है वो महान है, पत्र की विशेषता बताई जा रही है वो श्वेत है, लेकिन कोई भी तीसरा अर्थ यहां पर नहीं निकल रहा है, ठीक है ना। उसको बंद करो, कोई भी तीसरा अर्थ है वो यहां पर आपके नहीं निकल रहा है। यदि कोई तीसरा अर्थ नहीं निकल रहा है तो यहां पर क्या है, कर्मधारय समास है, यहां पर विशेषता बताई जा रही है। याद रखने का तरीका, कर्म, काम ही इंसान की क्या है, विशेषता है। अब जैसे आप बोलोगे सर कुछ और दिखाओ, तो जैसे महापुरुष, महापुरुष में क्या होगा आपका, इसमें लिखो महान है जो पुरुष, महान है जो पुरुष, ठीक है। तो ये चीज आपके आती है। अब कुछ कुछ चीजें और होती है, जैसे विद्यादान, विद्यादान के सर इसमें विशेषता क्या है, इसमें विशेषता नहीं, इसमें उपमान उपमा है, उपमान उपमेय वाला संबंध है। कैसे, विद्या रूपी दान, विद्या रूपी दान, विद्या रूपी दान हो गया, ठीक है ना। तो ये जो चीजें होती है ये किस में आती है आपकी, कर्मधारय में आती है। मैं अगेन कहूंगा कि कक्षा 9 से 12 की आधुनिक हिंदी व्याकरण की जो बुक है वो आप पढ़ के जाना, पीटीटी के लिए द बेस्ट बुक है, ठीक है ना। पीटीटी क्या सभी कॉम्पिटिटिव exam के लिए, हिंदी की बिंदी भी उसके बाहर नहीं जाएगी, ये इतनी चीज़ आप मतलब मान सकते हो मुझ पर भरोसा करके। आप ये इस, इस exam में भी आप एक, एक बार ट्राई कर लो, आपको पता लगेगा पिछले सालों के जो प्रश्न पत्र उठा कर देखो कि उसमें कितना मैच करता है, ठीक है। तो आज अपन ने दो भेद पढ़े समास के, बाकी के जो चार भेद हैं वो अपन अगली क्लास में ले लेंगे, ठीक है विद्यार्थियों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, मुस्कुराते रहें।